Hello everyone, welcome to चंद्रा की रसोई। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी, जो कि है summer special recipe. गर्मियों में खाने को मिल जाए तो क्या कहने, स्पेशली डिनर के बाद। तो आज हम बना रहे हैं फालूदा कुल्फ़ी, या falooda ice cream भी कह सकते हैं आप। आया ना मुंह में पानी, आया ना? <laughs> मेरे भी आया था जब मैंने इसे बनाया था। तो चलिए without wasting any time let's get started. But उससे पहले अगर आपने चंद्रा की रसोई को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you. यहाँ ले लिया है मैंने एक कटोरी मैदा, उसमें ऐड करेंगे हम पानी। पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, एक साथ नहीं ऐड करना है, नहीं तो लम्स पड़ जाएंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे। करके हमें करीब दो कटोरी पानी डाल देनी है और इसका एक अच्छा सा घोल रेडी कर लेना है हमने। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल पतला सा घोल हमें रेडी कर लेना है। ठीक है, पानी आप अपने हिसाब से डालें, थोड़ा मोटा लगे तो आप और पानी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ एक कटोरी मैदा के लिए सेम कटोरी से तीन कटोरी पानी यूज़ करें। ये बिल्कुल इस तरीके की थिन कंसिस्टेंसी चाहिए हमें। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। इधर मैंने कढ़ाई गरम करने को रख दी थी। अब हम इसमें धीरे धीरे करके बैटर डाल देंगे अपना और इसे कंटिन्यूसली चलाना है हमें, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, अदरवाइज़ लम्स पड़ जाएंगे। और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच चीनी। देखिए हमें इसे कंटिन्यूसली चलाना है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। ये देखिए इसमें एक गाढ़ापन आने लगा है। इस तरीके से अगर हम छोड़ देंगे इसमें लम्स पड़ जाएंगे, हमारा फालूदा बिल्कुल बेकार बन जाएगा। तो हमें कंटिन्यूसली चलाने चलाते रहना है इसे। और मीनवाइल हम इसमें डाल देंगे फूड कलर। मैंने ग्रीन कलर यूज़ किया है, आप चाहें तो येलो रेड कोई सा भी कलर यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए इसे कंटिन्यूसली चलाना है, लम्स नहीं पड़ना चाहिए, इस बात का ध्यान रखेंगे। और ये तभी होगा जब आप इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे। ये देखिए कितना प्यारा से कलर आया है इसका और कितना स्मूथ लग रहा है। इसी तरीके से हमें चलाते चलाते इसे एक स्मूथ कंसिस्टेंसी देनी है। बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए और बहुत सूखा सूखा सा भी नहीं होना चाहिए। आप अपने हिसाब से देख लें कंसिस्टेंसी को, ना ज़्यादा गीला और ना ही ज़्यादा सूखा। तो ये हमारा जो बैटर है फालूदे का वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हमें रखनी है इसी कंसिस्टेंसी। और फिर बस इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम एक बड़े से बाउल में आइस ले लेंगे, हमें अच्छी क्वांटिटी में चाहिए, और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। ये मशीन है जिससे हम फालूदा बनाएंगे और इसे हमने अच्छे से ग्रीस कर लेना है ऑयल से। ये देखिए इस तरीके से हमें अच्छे से ग्रीस कर लेना है इसे। ग्रीस करने के बाद हम फटाफट से इसमें फिलिंग कर लेंगे। फालूदे का जो मिक्सचर रेडी किया था हमने वो फटाफट से इसमें भर लेंगे। डो थोड़ा गर्म रहेगा तो थोड़ा ध्यान से करें ये काम। ये हमारी फिलिंग हो गई है कंप्लीट। अब हम इसे फटाफट से बंद करेंगे इस तरीके से। ये देखिए ये कर लिया है हमने इसे अच्छे से टाइट।
याद रहे पानी हमारा बिल्कुल बर्फ़ वाला होना चाहिए, एकदम ठंडा बर्फ़ वाला पानी चाहिए हमें इसके लिए। तो अब हमें इस मशीन की हेल्प से फालूदे को इस पानी में डालना है। ये देखिए इस तरीके से हमें फालूदे को डालना है। देखिए कितना, कितने लंबे लंबे से लच्छे बन रहे हैं। इसी तरीके से मशीन में भर भरकर हमें जो हमने जितना भी मिक्सचर रेडी किया है उसे इस तरीके से पानी में डाल लेना है हमें। ये देखिए जब गरम गरम फालूदा हम इसमें डालेंगे तो ठंडे पानी में डालने से ये होगा कि ये जम जाएंगी। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा फालूदा बनकर रेडी हो रहा है, कितने लंबे लंबे से लच्छे बन रहे हैं। बस इसी तरीके से हमें चाहिए। बनाते वक्त इसे बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, जैसा है वैसे ही हमने इसे ढककर आधे घंटे एक घंटे के लिए छोड़ देना है। ये देखिए मैं पास से दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितने सही लग रहा है ना इस वक्त। इसी तरीके से हमें इसे ढक देना है, इसे बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। के लिए हम इसे ढककर रख देंगे, अच्छे से जम जाए। मीनवाइल falooda ice cream बनाने के लिए हमें चाहिए शिया शीट्स। ड्रिंक में यूज़ करने से पहले हमें इसे दो तीन घंटे भिगोना पड़ता है। डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। रेडी करेंगे अपनी falooda ice cream. पहले तो हम दो ग्लासेस में डालेंगे शिया शीट्स। ये देखिए दोनों ग्लासेस में हमने डाला है शिया शीट्स। अब इसके ऊपर हम डालेंगे जो हमने रेडी किया था अपना फालूदा। ये देखिए ये निकाला पानी से और ये हमने डायरेक्टली गिलास में डाल दिया। इसके बाद हमने इसमें ऐड करना है मैंगो पल्प। पल्प के लिए आपको मैंगो को सीधा ही ग्राइंडर में ग्राइंड कर देना है। आपका ये ऐसे मैंगो पल्प बन के रेडी हो जाएगा। फिर मैंगो पल्प के बाद हम फिर इसके ऊपर डालेंगे फालूदा। ये देखिए फालूदा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे mango ice cream. Mango ice cream भी मैंने घर पे बनाई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चाहें तो वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। आइसक्रीम आप अच्छे से डालें। इसके बाद से हम इसके ऊपर फिर से डाल देंगे एक एक स्पून शिया शीट्स। ये देखिए शिया शीट के बाद हम इसके ऊपर से फिर से डालेंगे मैंगो पल्प और ये रेडी हो गई है हमारी फालूदा मैंगो आइसक्रीम। देखने में कितना यमी लग रहा है ना। इसके ऊपर फिर से हम थोड़े थोड़े से डाल देंगे फालूदा और इसे डेकोरेट कर देंगे विद सम ड्राई फ्रूट्स। है ना देखने में मज़ेदार, एकदम इतना कलरफुल लग रहा है देखने में और I am sure आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। आप प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए इतना आई कैचिंग लग रहा है, तो आप ये ड्रिंक ज़रूर बना के देखें। मैं आपको एक और ड्रिंक बना कर दिखाती हूँ।
ये हमने फिर से दो ग्लास लिए, इसमें डाल देंगे हम शिया शीट्स और डाल देंगे इसमें हम फालूदा। दोनों ग्लासेस में हम डाल देंगे फालूदा। घर में कोई गेस्ट आ जाएं तो ये ड्रिंक उन्हें ज़रूर पिलाएं, आपकी बहुत वाहवाही होने वाली है। <laughs> फालूदा डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे स्ट्रॉबेरी पल्प। इसमें बहुत सारे पल्प्स आते हैं, मेरे पास ये स्ट्रॉबेरी पल्प रखा था तो मैंने सोचा क्यों ना इसका भी बनाकर दिखा दूँ आपको ड्रिंक। तो दोनों ग्लासेस में हम डाल देंगे स्ट्रॉबेरी पल्प। फिर ऐड कर देंगे इसके ऊपर हम आइसक्रीम, मैंगो आइसक्रीम जो हमने बनाई है। देन आइसक्रीम ऐड करने के बाद फिर इसको ऊपर से हम डाल देंगे शिया शीट्स। ड्रिंक को आप ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये ड्रिंक कैसी लगी। तो ये रेडी हो गया आपका दूसरा variation strawberry falooda ice cream. Bye. और ऐसे ही मज़ेदार, टेस्टी और इजी रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें चंद्रा की रसोई। Thank you, bye bye, take care. मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। प्लीज़ सब्सक्राइब टू चंद्रा की रसोई।